हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है syed सौबान और आप देख रहे हैं Jagran Josh डॉट कॉम। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या कुछ सवाल बनाए जा सकते हैं आज के Current Affairs से, उसका सही जवाब क्या होगा और उससे रिलेटेड कुछ की फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे। साथ ही साथ दोस्तों, इस वीडियो के एंड में आपको एक सवाल देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ की एक रिपोर्ट के अनुसार वायु प्रदूषण से दुनिया भर में प्रति मिनट यानी कि हर एक मिनट में कितने लोगों की मौत हो रही है? सही जवाब है ऑप्शन डी तेरह। तो आपको बता दें कि ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, उसने दुनिया भर में वायु प्रदूषण से होने वाली मौतों को लेकर डराने वाली एक रिपोर्ट जारी करी है और इस रिपोर्ट के अनुसार बताया गया है कि एयर पोल्यूशन से पूरी दुनिया में हर मिनट में तेरह लोगों की जान जा रही है। स्कॉटलैंड के ग्लासगो में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कॉप 26 की अगुवाई में शुरू की गई बैठक में डब्ल्यू एच ओ ने अपनी विशेष रिपोर्ट जारी करते हुए चेतावनी भी जारी करी है और इसमें कहा गया है कि अगर आने वाले समय में लोग नहीं जो है होशियार हुए तो गंभीर परिणाम का भुगतान भी करना पड़ सकता है। बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने हाल ही में किस देश को एजेंसी का पूर्णकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया है? सही जवाब है ऑप्शन बी, हमारा देश भारत। तो अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने दुनिया के तीसरे सबसे बड़े ऊर्जा उपभोक्ता भारत को एजेंसी का पूर्णकालिक सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया है। यदि भारत इस प्रस्ताव को स्वीकार कर लेता है तो नई दिल्ली को रणनीतिक तेल भंडार को 90 दिनों की ज़रूरत तक बढ़ाना होगा। इस समय भारत का सामरिक तेल भंडार अपनी ज़रूरत के 9.5 डेज के बराबर है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी में 30 सदस्य देश और 8 सहयोगी देश हैं। हाल ही में किस राज्य सरकार ने विवादास्पद विवाह संशोधन बिल 2021 को वापस ले लिया है? सही जवाब राजस्थान। तो आपको बता दें कि राजस्थान सरकार ने विवादास्पद विवाह संशोधन बिल 2021 को वापस ले लिया है और इस विधेयक के जरिए राजस्थान में बाल विवाह को मान्यता और बढ़ावा देने का जो आरोप सभी सामाजिक जो है संगठनों और विपक्षी दलों ने लगाया था और राजस्थान के सभी ज़िलों में बाल विवाह अभी भी एक सामाजिक चुनौती बनी हुई है। हालांकि साक्षरता बढ़ने और सरकारी प्रयासों की वजह से इस पर काफ़ी हद तक रोक लग चुकी है। अगला सवाल, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जस्टिस राजेश बिंदल को किस हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया है? सही जवाब इलाहाबाद हाई कोर्ट।
तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जस्टिस राजेश बिंदल को इलाहाबाद हाई कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त कर दिया है। आपको बता दें कि मुख्य न्यायमूर्ति राजेश बिंदल का जन्म 16 अप्रैल 1961 को हरियाणा के अम्बाला में हुआ था। वे कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय से विधि स्नातक करने के बाद सितंबर उन्नीस सौ पचासी से पंजाब व हरियाणा हाई कोर्ट में विधि कार्य उन्होंने शुरू किया था। वे वकालत करने के दौरान हरियाणा राज्य की ओर से सतलज यमुना विवाद में बनी ईडी ट्रिब्यूनल में हरियाणा सरकार के पक्षकार थे। इसके साथ ही प्रोविडेंट फंड, आयकर विभाग व अन्य महत्वपूर्ण विभागों की तरफ से हाईकोर्ट में सरकार का पक्ष रखते थे। अगला सवाल, भारत ने किर्गिस्तान में विकास परियोजना के लिए निम्न में से कितने करोड़ रुपए का जो ऋण सहायता है उसके समझौते पर सहमति जताई है? सही जवाब ऑप्शन डी 20 करोड़ डॉलर्स। तो भारत ने किर्गिस्तान में विकास परियोजना के लिए 20 करोड़ डॉलर्स की ऋण सहायता के समझौते पर सहमति जताई है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने ट्वीट किया कि किर्गिस्तान के विदेश मंत्री रुसलान कजाकबायेव के साथ सद्भावनापूर्ण और रचनात्मक बातचीत हुई है। विकास परियोजनाओं में मदद करने के लिए 20 करोड़ डॉलर की ऋण सुविधा पर सहमति जताई गई है। इसके अतिरिक्त अत्यधिक प्रभाव वाली सामुदायिक परियोजनाओं को लेकर आपसी सहमति बनी है। अगला सवाल, वर्ल्ड अर्थराइटिस डे निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो सही जवाब 12 अक्टूबर। तो दुनिया में ये 12 अक्टूबर को हर साल विश्व गठिया दिवस यानी कि वर्ल्ड अर्थराइटिस डे मनाया जाता है। यह दिन लोगों में हड्डियों से जुड़ी हुई इस गंभीर बीमारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए मनाया जाता है और ये दिन सबसे पहले 12 अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे को मनाया गया था। इसे अर्थराइटिस एंड रूमेटिज्म इंटरनेशनल द्वारा आयोजित किया गया था। तभी से इस दिन को अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर जागरूकता और बचाव के उद्देश्य से मनाया जाने लगा है। अगला सवाल, भारत ने आईएसएसएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में कितने पदक अपने नाम किए हैं? सही जवाब 43। भारत ने लीमा में हाल ही में संपन्न हुए अंतर्राष्ट्रीय निशानेबाज खेल महासंघ में जूनियर विश्व चैंपियनशिप में 17 स्वर्ण पदक समेत जो है तिरालीस पदक जीतकर शीर्ष स्थान पर वो रहा है। भारतीय निशानेबाज ने पेरू की राजधानी के लास पालमास निशानेबाजी परिसर में जूनियर स्तर के शीर्ष प्रतियोगिता के आखिरी दिन सभी उपलब्ध 12 पदक जीते। विजयवीर सिद्धू, रिदम सांगवान, अर्जुन सिंह चीमा और शिखा नरवाल ने अंतिम दिन भारत के लिए स्वर्ण पदक जीते हैं, जिससे स्वर्ण पदकों की संख्या 17 तक पहुंच गई।
भारत ने इसके साथ ही 16 रजत और 10 कांस्य भी जीते हैं। अब वो सवाल जिसका जवाब हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था, तो केंद्रीय मत्स्य पालन जो है पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने किस राज्य में 8 अक्टूबर 2021 को रिवर रैंचिंग कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? सही जवाब है उत्तर प्रदेश। और केंद्रीय मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने उत्तर प्रदेश में 8 अक्टूबर 2021 को रिवर रैंचिंग कार्यक्रम का शुभारंभ किया है। इस कार्यक्रम का शुभारंभ ब्रजघाट गढ़मुक्तेश्वर उत्तर प्रदेश में किया गया है। उत्तर प्रदेश के साथ अन्य चार राज्य उड़ीसा, उत्तराखंड, त्रिपुरा और छत्तीसगढ़ ने राष्ट्रव्यापी नदी पशुपालन कार्यक्रम के शुभारंभ में भी भाग लिया था। अब एक सवाल आपके लिए जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है। हाल ही में किस राज्य का चुनाव आयोग द्वारा स्मार्टफोन के माध्यम से मतदान के लिए भारत का पहला ड्राई रन आयोजित करने जा रहा है? आपके ऑप्शंस हैं बिहार, तेलंगाना, पंजाब या फिर राजस्थान। अपने जवाब कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक करें, वीडियो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।